Hey guys, a very good वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ पीडब्ल्यू के एप्लीकेशन पर, और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। और जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारा एक सेशन होता है, तो आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो Tiger Reserve पढ़ने वाले हैं, यानी कि आज हम लोग कवर करेंगे Tiger Reserve, ठीक है, tiger reserve, tiger reserve, tiger reserve, ठीक है। तो शुरू करें आज का टॉपिक, शुरू करें, शुरू करें, शुरू करें। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Tiger Reserve. आ, Tiger Reserve को शुरू करें उससे पहले मैं आपको कुछ बातें बता देती हूँ। बातों का मतलब होता है कि सबसे पहले हम लोगों ने जो पढ़ा था वो पढ़ा था नेशनल पार्क। शायद आप लोगों को याद होगा कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में पढ़ा था नेशनल पार्क। नेशनल पार्क हमारे पास कितने थे? One zero, one zero six plus national park थे। सबसे ज्यादा नेशनल पार्क की बात करते हैं तो एमपी में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क थे। नेशनल पार्क के बाद आज हम पढ़ने वाले हैं बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। और बायोस्फीयर, अरे आज Tiger Reserve है ना, बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है आज? हाँ जी, आज हमारे पास क्या है? आज हमारे पास Tiger Reserve है, ठीक है। नेशनल पार्क, Tiger Reserve, इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो उसके बाद हमारे पास हो जाएगा बायोस्फीयर रिजर्व। इन तीन चीजों को हम एक साथ करेंगे। तो अगर मैं मोटे-मोटे शब्दों में आपसे ये कहूँ कि सबसे पहले इफ अगर हम बात करते हैं national park plus tiger reserve, ठीक है, national park plus tiger reserve, तो ये सारे के सारे किसके अंतर्गत आ जाएँगे? तो ये सारे के सारे बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर आ जाएँगे। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि जितने भी नेशनल पार्क होते हैं, यानी कि जो नेशनल पार्क होते हैं, ये आपके क्या हो सकते हैं? ये आपके Tiger Reserve हो सकते हैं, ठीक है, संभावना है, हो सकते हैं। और ये नेशनल पार्क और Tiger Reserve दोनों के दोनों किसमें आ जाएँगे? बायोस्फीयर रिजर्व में आ जाएँगे। तो होप सो आपको समझ आ गया होगा। देखो इसके बाद अगर हम बात, बेटा ये सिस्टम सिस्टम वर्ड इसको शुरू बंद करो, है ना, क्या मचा रखा है क्लास में, गलत बात है ना। ऐसे ही सुबह वाली क्लास में सब लोग चिल्ला रहे थे, मतलब कुछ भी, कुछ का मतलब कुछ भी, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पढ़ाऊं कि दिहांग Tiger Reserve भी है और दिहांग नेशनल पार्क भी है, तो आप मुझसे क्रॉस क्वेश्चन ना करो कि मैम ये नेशनल पार्क भी रह चुका है। तो मैं आपसे यही कह रही हूँ कि इफ अगर हम बात करते हैं तो नेशनल पार्क आपके Tiger Reserve हो सकते हैं, ठीक है, और नेशनल पार्क और Tiger Reserve दोनों के दोनों बायोस्फीयर रिजर्व भी हो सकते हैं, यानी कि दोनों के दोनों बायोस्फीयर रिजर्व में भी जो है वो आ जाएँगे, ठीक है। शुरू करें आज का सेशन।
आ जाओ, सबसे पहले शुरू करते हैं, सबसे पहले शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अच्छा ये बताओ Tiger Reserve होता क्या है? जैसे हम लोगों ने नेशनल पार्क पढ़ा था कि मैम एक प्रोटेक्टेड एरिया होता है जहाँ पर वाइल्ड लाइफ्स को प्लस जो हमारे पेड़ पौधे होते हैं या जो ट्रीज वगैरह होते हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाता है। इतना आप सभी को पता था। ठीक उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं Tiger Reserve के बारे में, तो Tiger Reserve ऐसे नेचुरल एरियाज होते हैं या ऐसे प्राकृतिक क्षेत्र होते हैं जो बाघों की सुरक्षा हेतु संरक्षित किए जाते हैं। Tiger Reserve में बाघों को प्राकृतिक वातावरण में रखा जाता है एवं इन्हें प्राकृतिक आवास प्रदान किया जाता है। जितने भी आपके टाइगर होते हैं या जितने भी आपके बाघ होते हैं उनको एक नेचुरल होम दिए आ, मतलब देने की जो है वो कोशिश करी जाती है। अभी आप लोगों को पता था कि रिसेंटली बाघ एस्टिमेशन रिपोर्ट को जारी किया गया था, 2967 से बाघों की संख्या बढ़कर के 3600 प्लस हो गई है भारत में। और इन इंडिया अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा टाइगर आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे? बताओ करंट अफेयर वाले वालों, है ना, करंट वालों बताओ, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा टाइगर आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे? सबसे ज्यादा टाइगर आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे? मैम एमपी में टोटल कितने? Seven eight five, seven eighty five. Second पर आपका कर्नाटका, कर्नाटका कितना? Five six three, five sixty three Karnataka. उसके बाद आपका उत्तराखंड, उत्तराखंड कितना? Five six zero, five sixty. और उसके बाद महाराष्ट्र, टोटल कितने हैं? तो 444 टाइगर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, टाइगर स्टेट के नाम से मध्य प्रदेश को जाना जाता है, टाइगर स्टेट के नाम से एमपी को, क्योंकि सबसे ज्यादा टाइगर आपको कहाँ पर मिलेंगे? एमपी में ही। और इसके अलावा हमने पढ़ा था कि सबसे ज्यादा नेशनल पार्क, सबसे ज्यादा नेशनल पार्क तो ये भी हमें कहाँ पर मिलेंगे? तो ये भी हमें एमपी में ही देखने को मिलेंगे। चाहे हम सबसे ज्यादा नेशनल पार्क की बात करें, चाहे हम सबसे ज्यादा हाँ टाइगर्स की बात करें, तो सबसे ज्यादा टाइगर भी एमपी में और सबसे ज्यादा नेशनल पार्क भी हमको कहाँ पर मिलेंगे? एमपी में ही देखने को मिलेंगे। तो Tiger Reserve ऐसे प्राकृतिक क्षेत्रों को कहा जाता है जो कि बाघों की सुरक्षा हेतु संरक्षित किए जाते हैं। Tiger Reserve में बाघों को प्राकृतिक वातावरण में रखा जाता है एवं इन्हें प्राकृतिक आवास प्रदान किया जाता है। ठीक है, एक नेचुरल होम ही इनको जो है वो दिया जाता है। भारत का प्रथम Tiger Reserve उत्तराखंड में स्थित है। याद है जिम कॉर्बेट? जिम कॉर्बेट पहला नेशनल पार्क भी था, है ना। जब हम बात करते हैं जिम कॉर्बेट के बारे में, जिम कॉर्बेट Jim Corbett Jim Corbett ये नेशनल पार्क भी है और ये Tiger Reserve भी है। इसका नाम चेंज करके क्या किया गया? हेली नेशनल पार्क मतलब हेली से जिम कॉर्बेट किया गया, है ना? पहले इसका पुराना नाम क्या था? तो पुराना नाम इसका था Hailey. Hailey national park, Hailey से जिम कॉर्बेट किया गया और अब जिम कॉर्बेट से Ram Ganga national park, Ram Ganga national park, ठीक है? रामगंगा नेशनल पार्क। डन रहा, बिल्कुल। तो भारत का फ़र्स्ट Tiger Reserve उत्तराखंड में स्थित है, कौन सा हो जाएगा? Jim Corbett tiger reserve, Jim Corbett tiger reserve Uttarakhand में स्थित जिम कॉर्बेट Tiger Reserve है। प्रोजेक्ट टाइगर कब आता है? तो जब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आता है, wild life protection protection act 1972, Hindi में क्या कहेंगे? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ठीक है, 1972। इसके बाद इंदिरा गांधी क्या लेकर आती हैं? प्रोजेक्ट टाइगर। बहुत बार पढ़ा चुके हैं, अब तो तुम्हें याद आने लगी होंगी चीजें। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में भारत सरकार के द्वारा बाघों के संरक्षण के लिए शुरू की गई एक योजना है प्रोजेक्ट टाइगर। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, wild life protection act 1972। Tiger man of India के नाम से किसी को जाना जाता है और ये कौन हो जाएँगे? तो ये हो जाएँगे महान प्रकृतिवादी और संरक्षणवादी कैलाश सांखला। इनका नाम याद रखिएगा, कैलाश सांखला, कैलाश सांखला, ठीक है, सांखला। इनको क्या बोलते हैं? Tiger man of India, tiger man of India, Sankhla, tiger man of India, क्योंकि सबसे ज्यादा बाघों को बचाने के लिए इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है, ठीक है, टाइगर को प्रोटेक्ट करने के लिए। जैसे हम पढ़ते हैं ना missile man of India APJ Abdul Kalam, missile women of India, ये टेसी थॉमस को कहा जाता है। ठीक इसी तरीके से missile tiger man of India के नाम से कैलाश सांखला को जाना जाता है, कैलाश सांखला, ठीक है। क्या बोला जाता है इनको? तो टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से इनको जाना जाता है, कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया। भारत का सबसे बड़ा और सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य जो है वो कौन-कौन से हैं, इन पर हम लोग थोड़ा सा क्या करेंगे, डिस्कशन करने वाले हैं। तो भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में स्थित नागार्जुन श्रीशैलम है। भारत का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य महाराष्ट्र में स्थित पेंच Tiger Reserve है।
हमने जब बात करी थी कि सबसे बड़ा नेशनल पार्क जो था, वो आपका हेमिस नेशनल पार्क था, और जब हमने सबसे छोटे की बात करी थी तो वो था आपका साउथ बटन, है ना, जो कि आपका अंडमान और निकोबार में था। ठीक उसी तरीके से बाई चांस अगर आपसे बोला जाए कि सबसे बड़ा Tiger Reserve कौन सा होगा तो आंध्र प्रदेश का नागार्जुन श्रीशैलम। और जब हम सबसे छोटे Tiger Reserve की बात करते हैं ना तो ये बोर भी मिलता है और पेंच भी मिलता है। यहाँ पर पेंच लिखा है, लेकिन हम बोर भी लिख सकते हैं कि बोर भी तो एक Tiger Reserve है, ठीक है, बोर भी हो सकता है या पेंच भी आपका हो सकता है, ठीक है। फिर भी एक बार कंफर्म कर ही लेते हैं, है ना। हाँ, बोर Tiger Reserve जो कि आपको कहाँ पर मिलेगा, महाराष्ट्र में, है ना। बोर Tiger Reserve, पेंच नहीं होगा, बोर Tiger Reserve होगा, जो कि आपका कहाँ पर है, महाराष्ट्र में, ठीक है, बोर Tiger Reserve, ठीक है। लार्जेस्ट वाला तो सबको पता ही है, लार्जेस्ट वाला तो नागार्जुन श्रीशैलम Tiger Reserve है, जो कि लोकेटेड कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में। वहीं अगर हम सबसे छोटे की बात करते हैं तो सबसे छोटा वाला आपका कौन सा होगा, बोर Tiger Reserve, जो कि आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, महाराष्ट्र में, ठीक है। हम्म, तो हमने दो चीजें सीखी, कौन कौन सी, कि सबसे बड़ा नेशनल पार्क आपका हेमिस नेशनल पार्क, सबसे छोटा नेशनल पार्क साउथ बटन जो कि अंडमान निकोबार में है, सबसे बड़ा tiger reserve Nagarjuna Srisailam tiger reserve Andhra Pradesh में है, सबसे छोटा tiger reserve Bor tiger reserve जो कि आपका महाराष्ट्र में। ये चार चीजें कैसी हो गई हमारी, फैक्चुअल हो गई, ठीक है, चारों फैक्चुअल हो गई कि भारत के किस राज्य को टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया कहा जाता है, तो बाघों की सर्वाधिक संख्या के कारण मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया कहा जाता है, या इंडिया का टाइगर स्टेट के रूप में जाना जाता है मध्य प्रदेश को। ये जो डेटा है ना, ये पुराना डेटा है, ठीक है, इसको आप नहीं याद रखेंगे। हम आपको बता चुके हैं कि सबसे ज्यादा टाइगर कहाँ पर है, सबसे ज्यादा टाइगर एमपी में है। टोटल कितने हैं, seven eight five, seven eighty five. उसके बाद सेकंड पोजीशन पर आपका कर्नाटका है, कर्नाटका ये पुरानी पिक इस पे जो है वो लगी है। कर्नाटका में टोटल कितने टाइगर हैं, तो पाँच सौ तिरसठ। कर्नाटका के बाद जब हम थर्ड पोजीशन की बात करते हैं तो कर्नाटका के बाद आपका उत्तराखंड, उत्तराखंड टोटल कितने हो जाएँगे, तो 560। और उसके बाद अगर हम फोर्थ की बात करते हैं तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में टोटल कितने टाइगर हैं, महाराष्ट्र में आंसर बनेगा फोर फोर फोर, ठीक है, इस इमेज को रहने देना। आगे चले, हम्म उसके बाद देखते हैं। सेम वही चीज़ें रिपीटेड पे रिपीट पे रिपीट रिपीट पे रिपीट पता नहीं क्या ही है। कोई बात नहीं, चलो हम पढ़ा चुके हैं। प्रोजेक्ट टाइगर भारत सरकार द्वारा 1973 में बाघों के संरक्षण हेतु प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा जो है वो शुरू किया गया था। मतलब एक्चुअल में ना आपका एग्जामिनर पूछा हुआ है कि जब प्रोजेक्ट टाइगर को शुरू किया गया था उस समय भारत के प्रधानमंत्री जो है वो कौन थे? तो उस समय भारत की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। ठीक है, उस समय भारत की प्रधानमंत्री कौन थी? तो इंदिरा गांधी। जब भारत में प्रोजेक्ट टाइगर को लाया गया उस समय। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत उत्तराखंड में स्थित जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से करी गई थी, जो कि एशिया का प्रथम नेशनल पार्क है, ये हम पढ़ चुके हैं। मध्य प्रदेश में टोटल Tiger Reserve आपको कितने मिलेंगे? तो मध्य प्रदेश में टोटल Tiger Reserve आपको छह देखने को मिलते हैं, जिसमें से आपका कान्हा Tiger Reserve है, पन्ना Tiger Reserve है, संजय दुबरी Tiger Reserve है, इंदिरा प्रियदर्शनी जिसको पेंच Tiger Reserve भी कहा जाता है, बांधवगढ़ Tiger Reserve और सतपुड़ा Tiger Reserve. तो ये सारे के सारे कहाँ पर मिलेंगे? तो ये सारे के सारे मिलेंगे हमें एमपी में। ठीक है, अगर हम बात करते हैं किसको लेकर के, तो Kanha tiger reserve, Panna tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve, Indira Priyadarshini या Pench tiger reserve, Madhavgarh tiger reserve, और अगर हम बात करते हैं सतपुड़ा Tiger Reserve, तो ये सारे के सारे कहाँ पर हैं? तो ये सारे के सारे हो जाएँगे आपके एमपी में। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं महाराष्ट्र में, तो महाराष्ट्र में भी आपको छह मिलेंगे, जैसे कि Sahyadri tiger reserve, Pench tiger reserve, Navegaon Nagzira या नेशनल पार्क भी था, तडोबा यहाँ पर नेशनल पार्क था, मेलघाट Tiger Reserve और बोर Tiger Reserve. हम आपको बोले हैं ना कि जो Tiger Reserve है वो नेशनल पार्क भी हो सकते हैं, ठीक है, हो सकते हैं, कंफर्म नहीं है कि होंगे ही होंगे, ठीक है, सारे नहीं होंगे, सभी याद करने हैं, थोड़े थोड़े तो याद करोगे, एक एक दो दो या दो दो चार चार, ठीक है। वैसे मध्य प्रदेश के तो इंपॉर्टेंट होते हैं, हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो थोड़ा सा मध्य प्रदेश तो याद रख ही सकते हो। देखो कान्हा बहुत बार हमने पढ़ा हुआ है, कान्हा और पन्ना और संजय ये तीनों तो वैसे ही रटे हुए हैं। इंदिरा प्रियदर्शनी, पेंच Tiger Reserve, बांधवगढ़ बहुत बार पूछा गया है, बांदीपुर कर्नाटक में है, ठीक है। सतपुड़ा की अगर हम बात करते हैं तो सतपुड़ा भी आपका कहाँ पर हो जाएगा मैम? एमपी में, ठीक है। पेंच नहीं, बोर Tiger Reserve, बेटा बोर अलग है, पेंच अलग है, दोनों अलग अलग है, सेम नहीं है, ठीक है, दो अलग अलग है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो पेंच ये एमपी में भी है और पेंच आपको कहाँ पर मिलेगा? महाराष्ट्र में भी देखने को जो है वो मिलेगा।
साथ ही में इफ़ अगर हम बात करते हैं सह्याद्री Tiger Reserve, नवे गाँव ये नेशनल पार्क भी था, तडोबा यहाँ पर नेशनल पार्क था और बोर यहाँ पर नेशनल पार्क था। तो एटलीस्ट हमें ये पता होना चाहिए कि सह्याद्री, नवेगांव, तडोबा, बोर ये कहाँ पर है, ये महाराष्ट्र में है। कर्नाटका की अगर हम बात करते हैं तो नागरहोल नेशनल पार्क भी था, याद आया किसी को? नागरहोल, बांदीपुर नेशनल पार्क था, ठीक है। दांडेली या Kali tiger reserve, Bhadra tiger reserve पूछा गया है आपके एग्जाम में, आईएमपी बनेगा। तो इफ अगर हम बात करते हैं कि भद्रा Tiger Reserve आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो मैम भद्रा हमें जो है वो कर्नाटक में देखने को मिलेगा, ठीक है। भद्रा कर्नाटक में, दांडेली या Kali tiger reserve, Nagarhole tiger reserve, Bandipur tiger reserve, Biligiri Ranganath tiger reserve, तो ये भी कहाँ पर है, तो ये भी हमारा हो जाएगा कर्नाटक में। चलो ठीक है, भद्रा Tiger Reserve, दांडेली या Kali tiger reserve, Nagarhole tiger reserve, Bandipur tiger reserve और इसके अलावा आपका कौन सा हो जाएगा, Biligiri Ranganath tiger reserve, Karnataka. Tamil Nadu की अगर हम बात करते हैं तो Kalakkad Mundanthurai tiger reserve, Anamalai tiger reserve, देखो अनामलाई, इसके अलावा मधुमलाई, सत्यमंगलम बड़ा फेमस था सत्यमंगलम। तो इफ अगर हम बात करते हैं Kalakkad Mundanthurai tiger reserve, Anamalai tiger reserve, Mudumalai tiger reserve और एक हो जाएगा आपका Sathyamangalam tiger reserve. Sathyamangalam tiger reserve को टी इंटू टू अवार्ड दिया गया था last year, T into two award. T into two award क्यों मिलता है? तो टाइगर की संख्या डबल करने के लिए, टाइगर की संख्या, टाइगर की संख्या डबल करने के लिए, डबल करने के लिए कौन सा अवार्ड मिलता है? तो टी इंटू टू अवार्ड जो है वो मिलता है टाइगर की संख्या डबल करने के लिए, ठीक है। तो अनामलाई, मधुमलाई, सत्यमंगलम। एक्चुअल में ना इसके साथ साथ एक बर्दिया नेशनल पार्क था, बर्दिया नेशनल पार्क ये नेपाल का था, बर्दिया नेशनल पार्क नेपाल का था।
Bardiya national park Nepal का। इसको भी कौन सा अवार्ड मिला था? तो इसको भी टी इंटू टू अवार्ड मिला था। टी इंटू टू अवार्ड इसको जो है वो मिला था। आगे बढ़ जाते हैं। असम की अगर हम बात करते हैं तो असम के तो नेशनल पार्क ही Tiger Reserve है, क्योंकि नेशनल पार्क ही असम में सात हैं टोटल। तो इफ़ अगर हम बात करते हैं असम की, तो असम में एक तो आपका काजीरंगा Tiger Reserve है, मानस Tiger Reserve है, नामेरी है और इसके अलावा ओरांग। वैसे टोटल नेशनल पार्क कितने हैं यहाँ पर? नेशनल पार्क तो ये हो जाएँगे हमारे पर ज़ीरो सात, यानी कि सात। डिब्रू सैखोवा, मानस, नामेरी, काजीरंगा, ओरांग, ठीक है, दिहांग, ये नेशनल पार्क थे। तो Kaziranga national park, Manas sorry Kaziranga tiger reserve, Manas tiger reserve, Nameri tiger reserve और ओरांग Tiger Reserve. तो ये सारे के सारे कहाँ के हैं? तो ये सारे के सारे हो जाएँगे हमारे असम के, ठीक है। देन उसके बाद राजस्थान में, वैसे राजस्थान में जो नेशनल पार्क है वही Tiger Reserve है, जैसे कि रामगढ़ विषधारी ये अभ्यारण्य है, रामगढ़ विषधारी बावनवा Tiger Reserve बना है ये भारत का, है ना, विषधारी ये बावनवा Tiger Reserve बना है, फाइव टू फिफ्टी टूवा Tiger Reserve, Ramgarh Vishdhari five two fifty टूवा Tiger Reserve इसको बनाया गया है। उसके बाद मुकुंदरा हिल्स Tiger Reserve है, रणथंबोर Tiger Reserve है, सरिस्का Tiger Reserve. केवलादेव यहाँ पर नेशनल पार्क है, ठीक है। केवलादेव हमारे पास क्या हो जाएगा? तो केवलादेव हमारा नेशनल पार्क जो है वो हो जाएगा। हाँ, राजस्थान अलवर में है, ठीक है। सरिस्का कहाँ पर हो जाएगा? तो सरिस्का हमारा राजस्थान अलवर में है।
चलें। चलिए चलिए चलिए। चलो तो रामधारी रामगढ़ विषधारी, मुकुंदरा हिल्स है, रणथंभौर है, और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सरिस्का। बाकी छत्तीसगढ़ की अगर आप बात करोगे तो छत्तीसगढ़ में जैसे इंद्रावती Tiger Reserve भी था, इंद्रावती, ठीक है, tiger reserve, Achanakmar tiger reserve, Udanti Sitanadi tiger reserve, Guru Ghasidas, ठीक है, गुरु घासीदास। वैसे गुरु घासीदास की अगर हम बात करते हैं तो ये आपको कहाँ पर मिलेगा? छत्तीसगढ़ में। तो छत्तीसगढ़ में इंद्रावती Tiger Reserve है। इंद्रावती के अलावा वैसे गुरु घासीदास ये Tiger Reserve बना नहीं है, है ना, इसकी बात चल रही थी ये बनेगा, लेकिन ये बना नहीं है, ठीक है। तो इसको एक बार आप हटा लेना यहाँ से, क्योंकि हमने पढ़ा है इसको, ठीक है। ये नेशनल पार्क है, गुरु घासीदास Tiger Reserve नहीं है, ये नेशनल पार्क है, नेशनल पार्क है ये, ठीक है। क्या होगा ये? तो ये होगा नेशनल पार्क। तो इंद्रावती है, इंद्रावती के अलावा अचन अचनमार Tiger Reserve, Udanti Sitanadi tiger reserve और गुरु घासीदास ये नेशनल पार्क है, ठीक है। इसको फिफ्टी थर्ड वाला नेशनल पार्क बनना था, लेकिन ये बना नहीं। उसके बाद रानीपुर Tiger Reserve जो है वो बना था, भारत का फाइव थ्री फिफ्टी थर्ड वाला Tiger Reserve, ठीक है। उत्तर प्रदेश के इफ अगर हम बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में चार हैं। चार कौन कौन से? दुधवा, अमनगढ़, पीलीभीत और रानीपुर। सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन यहीं से है। दुधवा, अमनगढ़, पीलीभीत और रानीपुर, ये सारे के सारे Tiger Reserve कहाँ पर मिलेंगे? तो ये सारे के सारे उत्तर प्रदेश में, ठीक है। Dudhwa tiger reserve, Amangarh tiger reserve, Pilibhit tiger reserve और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो रानीपुर Tiger Reserve. आप लोग हंस क्यों रहे हैं? मतलब मेरे को एक रीजन नहीं समझ आया, क्या हो गया, किस बात पे हंस रहे हो? करंट अफेयर ज़्यादा पढ़ ली क्या? इसमें से बहुत सारे लोग करंट अफेयर के सेशन में आते नहीं हैं। बेटा हमको समझ आता है सब कि तुम लोग करंट अफेयर की क्लास लेते नहीं हो, बहुत सारे लोग।
ठीक है? तो दुधवा Tiger Reserve है, अवनगढ़ Tiger Reserve है, पीलीभीत Tiger Reserve है। साथ ही में अगर हम बात करते हैं तो रानीपुर Tiger Reserve, ठीक है? तो ये सब आपको कहाँ पर मिलेंगे? ये सब आपको उत्तर प्रदेश में मिलेंगे। पक्के हैं, कमलांग है और नाम दफा, ठीक है? पक्के Tiger Reserve है, ठीक है? पक्के Tiger Reserve, ठीक है? जब हम बात करते हैं पक्के Tiger Reserve, Kamlang Tiger Reserve और नाम दफा, तीनों के तीनों कहाँ पर मिलेंगे? तो तीनों के तीनों हमको मिलेंगे अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है? तीनों के तीनों अरुणाचल प्रदेश में। पक्के हैं, पक्के के अलावा कमलांग है, कमलांग के अलावा क्या हो जाएगा? नाम दफा। अच्छा, पैरम्बिकुलम या पैराम्बिकुलम Tiger Reserve भी कहा जाता है। इसके अलावा हम बात करते हैं पेरियार Tiger Reserve, तो दोनों के दोनों कहाँ पर है? केरल में, ठीक है? दोनों के दोनों कहाँ पर होंगे? दोनों के दोनों हो जाएँगे हमारे केरल में, ठीक है? पैराम्बिकुलम Tiger Reserve और पेरियार Tiger Reserve, ठीक है? पैराम्बिकुलम Tiger Reserve और पेरियार Tiger Reserve ये केरल में है। वेस्ट बंगाल में दो Tiger Reserve है, बुक्सा नेशनल पार्क भी है, सुंदरवन नेशनल पार्क भी तो था, सुंदरवन Tiger Reserve और हमारा क्या हो जाएगा? बुक्सा Tiger Reserve. बुक्सा या बुक्सा बहुत बार पूछा जाता है, पक्के भी बहुत बार पूछा जाता है, जो अरुणाचल प्रदेश का था, है ना? पक्के भी कहाँ का था? तो ये था अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है? इतना आपको क्या रखना है, इतना आपको ध्यान रखना है। पैराम्बिकुलम Tiger Reserve और पेरियार Tiger Reserve, साथ ही में आप लोगों का जो सुंदरवन Tiger Reserve और बुक्सा Tiger Reserve, दोनों के दोनों कहाँ पर है? तो दोनों के दोनों आपका वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेंगे। जिम कॉर्बेट और राजाजी Tiger Reserve फेमस है। फूलों की घाटी नेशनल पार्क आपको देखने को मिला था, तो वो उत्तराखंड में था, ठीक है? फूलों की घाटी नेशनल पार्क कहाँ पर था? उत्तराखंड में। तो जिम कॉर्बेट Tiger Reserve और Rajaji Tiger Reserve, Jim Corbett Tiger Reserve और राजाजी Tiger Reserve, तो अगर हम दोनों की बात करते हैं, दोनों उत्तराखंड में है। अमराबाद इंपॉर्टेंट बनता है, बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है? अमराबाद Tiger Reserve और कावल Tiger Reserve दोनों के दोनों कहाँ पर है? तो दोनों के दोनों तेलंगाना। बात है 2 जून 2014 की, जब भारत का उनतीसवां राज्य बनता है तेलंगाना, ठीक है? फॉर्मेशन कब होगा इसका? तो 2 जून 2014। भारत का कौन सा स्टेट बना था? टू नाइन ट्वेंटी नाइन्थ वाला स्टेट बना था ये, टू नाइन ट्वेंटी नाइन्थ वाला स्टेट, ठीक है? टू नाइन ट्वेंटी नाइन्थ वाला स्टेट।
चलें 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 चलें, बिल्कुल चलते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। मैम टोटल कितने Tiger Reserve है? टोटल इस समय five three fifty three tiger reserve है। इन इंडिया की अगर हम बात करें तो कितने हो जाएँगे? In India, in India total tiger reserve, total tiger reserve five three fifty three है। फिफ्टी थर्ड वाला कौन सा बना था? तो ये बना था रानीपुर Tiger Reserve उत्तर प्रदेश का। रानीपुर Tiger Reserve कहाँ का है? रानीपुर Tiger Reserve हो जाएगा आपके उत्तर प्रदेश का, ठीक है। बताए हुए तो हैं हम। अच्छा, इस समय भारत में टोटल स्टेट कितने हैं? तो इस समय एट ए टाइम प्रेजेंट में हमारे पास अट्ठाईस स्टेट है और आठ हमारे पास क्या है? आठ हमारे पास यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को लद्दाख और जम्मू कश्मीर अलग हो गए थे, लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर, ठीक है। ये क्या हो गए थे? ये सेपरेट हो गए थे, अलग हो गए थे, इसलिए, ठीक है। चलें।
इसके बाद आगे चलते हैं तो सतकोशिया और सिमलीपाल उड़ीसा में आपको दो ही देखने को मिलेंगे। एक आपका हो जाएगा सतकोशिया Tiger Reserve और दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो सतकोशिया और सिमलीपाल, ठीक है। सतकोशिया कहाँ पर हो जाएगा आपका? सतकोशिया और सिमलीपाल, ठीक है। सतकोशिया और सिमलीपाल कहाँ पर हो जाएंगे? उड़ीसा में हो जाएंगे। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं झारखंड की, तो झारखंड में केवल एक ही नेशनल पार्क है और वो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा हमारे पास पलामू नेशनल पार्क, झारखंड में एक ही है। अब बाकी के जो स्टेट्स हैं हम एक बार क्या कर लेते हैं, हम एक बार उनमें देख लेते हैं। जैसे कि मिजोरम में एक ही बाघ अभ्यारण्य है, ठीक है। इफ अगर हम मिजोरम की बात करते हैं तो मिजोरम में एक ही Tiger Reserve है जिसका नाम हो जाएगा दम्फा। बिहार में अगर हम बात करते हैं केवल एक ही Tiger Reserve है जिसका नाम हो जाएगा वाल्मीकि। आंध्र प्रदेश में भी केवल एक ही Tiger Reserve है जिसका नाम हो जाएगा श्रीशैलम Tiger Reserve, या जिसको हम कहते हैं नागार्जुन श्रीशैलम Tiger Reserve, ठीक है। तो मिजोरम में, मिजोरम में केवल और केवल एक बाघ अभ्यारण्य जिसका नाम हो जाएगा दम्फा। बिहार में केवल एक ही Tiger Reserve है जिसका नाम है वाल्मीकि Tiger Reserve. आंध्र प्रदेश में भी केवल एक ही है जिसका नाम हो जाएगा श्रीशैलम Tiger Reserve, ठीक है। दम्फा कहाँ पर है? मिजोरम में है। इसके अलावा वाल्मीकि की अगर हम बात करते हैं तो वाल्मीकि आपका कहाँ पर है? तो वाल्मीकि हो जाएगा आपका बिहार में। और उसके बाद अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो श्रीशैलम Tiger Reserve आपका कहाँ पर है? तो श्रीशैलम आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। तो ये एक छोटा सा टॉपिक आपका Tiger Reserve को लेकर के। हमें केवल और केवल लोकेशन पता होनी चाहिए कि कौन सा Tiger Reserve जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है। अब मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछ लूं अगर आपकी मर्जी हो तो, ठीक है। सबसे पहले तो आप यहीं से शुरू कर दो। जब हम बात करते हैं दम्फा Tiger Reserve कहाँ पर है, दम्फा के अलावा पक्के Tiger Reserve कहाँ पर है, बहुत बार पूछा गया है आपके एग्जाम में। पक्के के अलावा अगर हम बात करते हैं तो Buxa Tiger Reserve, Buxa Tiger Reserve ये कहाँ पर है आपका? Ranipur Tiger Reserve, Ranipur Tiger Reserve. और इसके बाद है आपका एक Vishdhari Tiger Reserve, Vishdhari Tiger Reserve, Vishdhari Tiger Reserve. Bhitarkanika और सिमलीपाल ये तो रटे हुए हैं हम लोग ऑलरेडी। If अगर हम बात करें भितरकनिका, भितरकनिका प्लस सिमलीपाल, भितरकनिका, भितरकनिका के अलावा अगर हम बात करेंगे तो सिमलीपाल, भितरकनिका भितरकनिका के अलावा सिमली पाल ये कहाँ पर है? इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो हम लोगों ने अभी रिसेंटली पढ़ा था कि प्रियदर्शनी Tiger Reserve, प्रियदर्शनी या जिसको क्या कहा गया है, जिसको पेंच Tiger Reserve कहा गया है, पेंच Tiger Reserve कहा गया है। वाल्मीकि कहाँ पर है? वाल्मीकि कहाँ पर है? वाल्मीकि वाल्मीकि के अलावा अगर हम बात करते हैं तो अमनगढ़ अमनगढ़ Tiger Reserve आपका जो है ये कहाँ पर है? अमनगढ़। अमनगढ़ के अलावा एक है आपका दुधवा दुधवा Tiger Reserve. हालाँकि ये दोनों तो एक ही जगह है, अमनगढ़ और दुधवा, ठीक है, अमनगढ़ और दुधवा। तो शुरुआत यहीं से कर देते हैं, अमनगढ़ और दुधवा से। आंसर हमारा क्या बनेगा मैम? अमनगढ़ और दुधवा ये उत्तर प्रदेश में है। वाल्मीकि की अगर हम बात करेंगे तो ये इकलौता है जो कि हमें देखने को मिलेगा बिहार में। प्रियदर्शनी या पेंच की अगर हम बात करेंगे तो ये एमपी में देखने को मिलेगा। भितरकनिका और सिमलीपाल ये O D I S H A Odisha में देखने को मिलेगा। दम्फा की अगर हम बात करेंगे तो ये मिजोरम में देखने को मिलेगा, मिजोरम में हमें देखने को मिलेगा। पक्के की अगर हम बात करते हैं तो ये अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में है पक्के Tiger Reserve. बुक्सा की अगर हम बात करते हैं तो ये वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगा। रानीपुर की अगर हम बात करेंगे तो अपने यूपी में ही है। विषधारी की अगर हम बात करेंगे तो राजस्थान में, ठीक है, कहाँ पर हो जाएगा? राजस्थान में। आ, इसके अलावा जैसे नागार्जुन श्रीशैलम Tiger Reserve है हमारे पास, नागार्जुन श्रीशैलम Tiger Reserve, नागार्जुन श्री शैलम, नागार्जुन श्रीशैलम Tiger Reserve. और उसके बाद सबसे छोटा वाला Tiger Reserve जो है वो हो जाएगा Bor tiger reserve, Bor tiger reserve. तो आंसर हमारा क्या बनेगा? नागार्जुन श्रीशैलम, ये आंध्र प्रदेश में है मैम, आंध्र आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में है। बोर की अगर हम बात करते हैं तो ये महाराष्ट्र में है। आप मुझे बताओगे कि अमराबाद जो Tiger Reserve है ये कहाँ पर है? ये क्वेश्चन अच्छा है। आप मुझे बताओगे कि अमराबाद जो Tiger Reserve है, अमराबाद Tiger Reserve ये कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? ठीक है, हाँ मोहित तुम सरिस्का पे अटके हो तब से, है ना? हाँ पता चल गया हमको कि तुम अलवर से हो, ठीक है। उसके अलावा और भी Tiger Reserve है भारत में। चलो बताओ ये अमराबाद Tiger Reserve कहाँ पर है? तो मैम ये हो जाएगा हमारा तेलंगाना में, ठीक है, कहाँ पर होगा? तेलंगाना में।
तेलंगाना में, ठीक है। इसके बाद अनामलाई Tiger Reserve भी तो पढ़ाया था हम लोगों ने, मतलब पढ़ा था हम लोगों ने। Anamalai tiger reserve, Anamalai tiger reserve, ये बता दो आप, Tiger Reserve, ठीक है। अनामलाई की अगर हम बात करते हैं तो ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा या ये आपको कहाँ पर जो है वो आप इसको देख सकते हो अनामलाई Tiger Reserve को। तमिलनाडु में, तमिलनाडु में बिल्कुल आंसर हमारा क्या बनेगा, तो आंसर हमारा बनेगा तमिलनाडु, ठीक है। आंसर क्या बनेगा, तो आंसर बनेगा हमारा तमिलनाडु। एक बार मैं आपको फिर ले चलती हूँ फटाफट से। अगर हम मिजोरम की बात करते हैं, दम्फा है, बिहार में केवल वाल्मीकि है, आंध्र प्रदेश में केवल एक है नागार्जुन, श्रीशैलम, सतकोशिया और सिमलीपाल उड़ीसा में है, पलामू आपको झारखंड में मिलेगा, अमराबाद और कावल तेलंगाना में मिलेगा, जिम कॉर्बेट और राजाजी आपको उत्तराखंड में मिलेगा, पैराम्बिकुलम Tiger Reserve और पेरियार Tiger Reserve केरल में मिलेगा, सुंदरवन और बुक्सा आपको कहाँ पर मिलेगा, वेस्ट बंगाल में, पक्के कमलांग और नामदफा, नामदफा स्पेशली याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में है, दुधवा, अमनगढ़, पीलीभीत और रानीपुर उत्तर प्रदेश में, इंद्रावती, अचनकमार, उदंती, गुरु घासीदास तो खैर नेशनल पार्क है, बाकी उदंती, अंचनकमार और इंद्रावती ये छत्तीसगढ़ में मिलेगा, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, मुकुंदरा हिल्स है, रणथंभौर है और सरिस्का ये राजस्थान में मिलेंगे, काजीरंगा, मानस, नामेरी और ओरांग ये आपको असम में मिलेंगे। इसके अलावा Anamalai tiger reserve, Mudumalai tiger reserve, Sathyamangalam tiger reserve ये तमिलनाडु में मिलेंगे, भद्रा, दांडेली, नागरहोल, बांदीपुर, बिलीगिरी, जिसमें से हमें याद रखना है नागरहोल और कौन सा, नागरहोल और बांदीपुर Tiger Reserve कहाँ पर है, कर्नाटका में है। सह्याद्री, पेंच, नवेगांव, तडोबा, मेलघाट और बोर ये Tiger Reserve महाराष्ट्र में है। कान्हा, पन्ना, संजय, इंदिरा, बांधवगढ़, सतपुड़ा ये सारे के सारे कहाँ पर है, तो ये सारे के सारे आपके एमपी में है। तो कुल मिलाकर के आज हमने नेशनल पार्क पहले पढ़ा, नेशनल पार्क के बाद आज हमने Tiger Reserve भी जो है वो निपटा दिया है, ठीक है, डन रहा। और ऐसा नहीं है कि चीजें मैंने आपको याद नहीं करवाई, मैंने आपको सारी चीजें जो पढ़ाया वो सब मैंने आप लोगों को इसी सेशन में जो है वो याद करवा दिया, ठीक है। बाकी आप लोगों की जो क्वेरीज हो या आप लोगों के जो डाउट्स हो, इफ अगर आपको लगता है कि मैम ये डाउट है या ये क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं।
बाकी जो सुबह आठ बजे करंट अफेयर वाला सेशन होता है ना, उसको लिया करो, प्लीज़ लिया करो, है ना, करंट अफेयर वाला। हाँ निपटा दिए हैं हम Tiger Reserve भी आज। <laughs> उसके बाद मंडे को मेरे ख्याल से आपका बायोस्फीयर रिजर्व वाला टॉपिक है है ना, बायोस्फीयर रिजर्व वाला टॉपिक है। आगे करंट का सेशन क्या लगा, कैसा लगा, उसके बारे में भी आप क्या कर सकते हैं, आप उसके बारे में भी इन्फॉर्म कर सकते हैं। बेटा निपटा नहीं दिया हम तुमको, रटवाए भी तो है। कह रहा है कि मैम आपने निपटा दिया, बेटा निपटाए नहीं है, हम तुमको याद भी तो करवाए हैं संग संग में, निपटा दिए हैं वाले। चलो तो सेशन को यहीं तक रखें, बाकी आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, ठीक है, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और ऐसे ही सीखते रहे मेरे साथ और पूरी टीम के साथ। Thank you so much, bye bye and best of luck, ठीक है, हैव अ गुड डे।